अंकित को उसके सलरी में इंक्रिमेंट दिया जाता था मतब दिया गया है कितना 10% का तो यदि हम उसको सलरी को माल ले X तो X में यदि हम 10% का increase कर दे तो जो new salary है वो निकल जाएगा हैगी नहीं मतलब पुरानी salary यदि X है और X में ही यदि increment हुआ है कितने का 10% का तो increment का मतलब क्या होता है increment जब होता है न तो जो salary पहले होती है उसी में 10% का increment होता है तो x plus 10% of x करेंगे तो x में हमने increment कर दिया this is increment अब increment करने के बाद जो total salary आएगी complete his new salary वो हो जाएगा 3575 so यहां ले सकते हैं 3575 तो हमारा यह बन गया equation इसको solve करना है साल कर लिजिए x plus 10% of x means 10% means 10 upon 100 of means multiply x is equal to 3575 now 100 से हम मत्प्लाई करेंगे और यहां जिरी जिरी गन्सिल कर दिजिए यह 10 से हो जाएगा 10x plus 11x whole upon 10 is equal to 3575 देख यहां पर मैंने LCM लेकर किया है तो आप लोग भरायेगा मत यहां मत्प्लाई कर लिजिए पहले x upon 10 हो जाएगा और 10 और 1 का LCM लेकर के solve करेंगे दिना आ जाएगा definitely अब यहां से x के value find कर लेंगे 3575 multiplied by 10 whole upon 11 तो यहां देखें नीचे 11 आगे है ला इसका मतलब कि 11 से यह 3575 cancel out हो जाएगा तो 11 जाएगा 11 और यहां पकाटेगा 11 333 2 बचा 27 11 22 5 बचा 55 और 11 55 और 10 से प्लाई करनेंगे आपको मिल जाएगा 3250 रूपीज तो इतना 3250 रूपीज जो था salary था किसका अंकित का before increment तो बिलकुल ही आपको दिख रहा होगा कि 3250 जो है लेस है 3575 में से 75 से right that's why यही increment हुआ है आपका 10 परसेंट खोब के पुसों में आजुका होगा कैसे यह हुआ और बहुत ही आइसान है एक्वेशन ठीक है थेंक यू सो मच फॉर वाचिंग बाई